देखो, बड़ा विवादास्पद आपने सवाल ये पूछा है। इसका कारण कंट्रोवर्शियल सवाल मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज हर एक आदमी अपना पंथ, अपना ग्रुप, अपना जूत, अपना ग्रंथ, अपना मंत्र, अपना गुरु, वही सर्वश्रेष्ठ हैं, बाकी सब बेकार है। इस प्रकार की प्रचार प्रसार में होड़ लगी है। तो एक के बारे में बोले तो उसको तकलीफ हो जाएगी, दूसरा का कहो तो उसको तकलीफ हो जाएगी, तलवार निकालकर मोर्चे के ऊपर आ जाएँ। इसकी चर्चा कुछ हद तक दो चार दिन पहले हमने करी थी जरूर कि दंभिन निज मति कल्पी करी प्रकट किए बहुपंथ, और कतई भी सनातन वैदिक धर्म से इस प्रकार के पंथों का कोई संबंध नहीं है, न उसकी विचारधारा है, न आगम निगम का पालन करने वाले ये लोग हैं। आप कहीं ऐसे जिसका नाम संस्था का लिया है उसको जाकर पूछो कि आगम निगम क्या है, उसने सुना भी नहीं है। तो which part of Sanatan Vedic dharma are you part of? जब तुम आगम निगम को ही नहीं समझते हैं भला, है? अपनी अपनी विचारधाराओं, अपनी अपनी मति में जो आते हैं, अब भोली प्रजा को इसमें देखो, मेरे बाबूजी मुझे कभी-कभी कहा करते थे कि देखो बेटा, आ, दुनिया तो नाचने वाली है, नचाने वाला चाहिए बस। दुनिया तो नाचती है, नचाने वाला चाहिए। यही घटना घट रही है और इन लोगों ने, ऐसे लोगों ने, सिर्फ यही संस्था नहीं, ऐसे ही संस्थाओं ने सनातन वैदिक धर्म को बहुत क्षति पहुंचाई है। और भोली प्रजा छोटी-छोटी बातों में आकर फंस जाती है। लेडीज को खड़ी, आज यही तो प्रॉब्लम हो रही है, छोकरियों को खड़ी कर देते और कौन छोकरी को नहीं देखेगा है? आपको बुरा लग जाए ऐसी मैं बात कह दूँ, आपको बुरा लग जाएगा। ये पुरुष लोग जो हैं वो कोई भक्ति में थोड़े ना डूबे हैं, छोकरी को देखने गए और क्या गए भला, हमारे जैसे बूढ़े को कोई थोड़ा देखने के लिए आएगा। इनकी इस पॉपुलैरिटी जो है उसके पीछे का एक ह्यूमन साइकोलॉजी मैं आपको बता रहा हूँ। इसकी चर्चा फ्रॉइड ने अपने ह्यूमन साइकोलॉजी में करी है कि पुरुष का स्वाभाविक दृष्टि से औरत में अमुक प्रकार की रुचि रहेगी ही। अब कोई सुंदरी छोकरी खड़ी होकर पफ पाउडर लिपस्टिक लगाए न या न लगाए, ये स्त्री जाती है, ये बोल रही है, कौन पुरुष इसके पीछे लट्टू नहीं होगा बताइए मारे। इट इज ह्यूमन साइकोलॉजी. मैं कोई आक्षेप नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई नई बात नहीं बता रहा हूँ, आप इसको गलत न समझिए। लेकिन इन लोगों ने गलत काम, गलत प्रचार, गलत आशाएँ इसको दी है।
और एक मौलिक विचार इनका हो तो हमको बताइए। महाभारत में स्पष्ट बताया है भगवान वेदव्यास ने, है व्यासोशिष्ट जगत सर्वम। यदि महाभारत में है तो अन्यत्र होगा, यदि महाभारत में नहीं है तो कहीं नहीं होगा। तुम्हारे पास मौलिक विचार है क्या? तो गोस्वामी जी की बात सिद्ध हुई कि कलयुग में दंभिन निजमति कल्पि करी प्रकट किए बहुपंथ। बस कुछ सत्तर अस्सी साल पहले एक सुनार को अब नया उसने अपनी ब्रांड चालू कर दी। मैं आपको एक सीधी बात बताता हूं, ये सिर्फ उनको नहीं और लोगों को भी लागू पड़ता है। हम कुछ दिन पहले चर्चा कर रहे थे इस विषय के ऊपर, तो शुकाचार्य ने मेरे को कहा कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। सौ साल पुराना कोई भी बूढ़ा आदमी का तस्वीर मेरे को दे दो, चाहे कैसी भी ब्लैक एंड व्हाइट पुरानी तस्वीर दे दो, और मेरे को 500 करोड़ रुपया दे दो, 10 साल के अंदर ब्लैक एंड व्हाइट का फोटो किसी का भी बाबा का हो, किसी भी बूढ़ा का भी हो, गांव में रहने वाला अनपढ़ हो, गवार हो, कुछ भी हो, वो फोटो मेरे को दे दो, उसका नाम मेरे को दे दो और 500 करोड़ रुपया मेरे को दो, 10 साल के अंदर मैं उसको भगवान बना दूंगा। मंदिर बना दिया चार पांच, दो चार फिल्म बना दी, साल दो साल तक सीरियल बना दी, हो गया। बाल बिल्कुल सही है, एकदम सत्यम है। यही घटना यहां इन दंभियों को, इन प्रकार के जिन लोगों ने प्रचार प्रसार किया है भोली पब्लिक को, इसी में ही किया है। है? महाराष्ट्र में जो म्लेच्छ जका है, आज से 40 पह-, साल पहले कौन जानते थे? एक फिल्म निकल गई, सीरियल निकल गई, बन गया, करोड़ों करोड़ों रुपया आने लगा है। 50 साल पहले हमारे गुजरात की जो एक बहुत बड़ी संस्था वह बन गई है, 50 साल पहले कौन जानते थे उसको भला? पैसे आ गया, बन गया सारी की सारी चीज। 70 साल पहले इसका किसने नाम सुना था जिसकी आप चर्चा कर रहे हो? किसने नहीं सुना था? है? दो चार फिल्म बना दो, एक दो सीरियल बना दो, दो तीन मंदिर इधर बना दो, भगवान बन गया। इनसे सावधान रहियो। आगम निगम, वेदों, ब्रह्मसूत्र, गीता, पुराणों, महाभारत, श्रीमद् भागवत, रामायण, जिनकी पंचदेव में आस्था न हो, इन शास्त्रों में आस्था न हो, भगवान वेद को न समझे न माने, हाथ जोड़ना, क्योंकि इन लोगों के साथ बहस करने में कोई फायदा नहीं। मेरा एक सूत्र है और ठीक तरह से सुन लीजिए आप। जो लोग झूठ को सच मान बैठे हैं उसके साथ कभी बहस नहीं करना चाहिए। आप भी बहस न करो, मेरी ये आपको सलाह है।